नमस्कार छात्रों, आज हम हमारी हिंदी की दासिका में हमारा दस नंबर का जो पाठ है कामचोर, यह पाठ हम पढ़ने वाले हैं। प्रस्तुत जो पाठ है हमारा कामचोर, इस पाठ के जो लेखिका है इस्मत चुगताई जी है और इनके द्वारा ही यह पाठ लिखा गया है और यह पाठ यानी एक कहानी है। इस कहानी में एक समृद्ध परिवार के बच्चों द्वारा किए गए उधम का चित्रण किया गया है। इस परिवार में सभी कार्य घर के नौकरों द्वारा किए जाते हैं, जिस कारण घर के बच्चों की आदतें बिगड़ती जा रही है। अब वह कोई भी काम अपने आप करने को तैयार नहीं है। घर के बड़े यह स्थिति देखकर चिंतित है। अतः बच्चों में अच्छी आदतों के विकास और स्वयं काम करने की भावना के विकास के लिए घर के नौकरों को निकालने का फैसला किया जाता है और बच्चों को घर के काम में सहयोग करने पर ही खाना मिलेगा ऐसे बोल दिया जाता है। और इस पाठ से संबंधित एक जानकारी मैं आपको और बताना चाहती हूँ। जो आपको प्रस्तुत चित्र दिख रहा है वह चित्र है संयुक्त परिवार का। संयुक्त परिवार यानी क्या कि जॉइंट फैमिली। और जॉइंट फैमिली में क्या रहता है, दादा दादी, अपने चाचा चाची, अपने बहुत सारे भाई बहन, ऐसे बहुत सारे लोग हमें एकत्रित जॉइंट फैमिली में संयुक्त परिवार में होते हैं। और इस परिवार में जो बच्चे रहते हैं तो इन बच्चों को क्या होता है, काम करने की आदत नहीं रहती, क्योंकि उनके घर में बहुत सारे लोग पहले से ही होते हैं काम करने के लिए। और इसके अपोजिट, इसके विरुद्ध होता है कि जो एकल फैमिली जो रहती है उसमें, यानी इस फैमिली में या इस परिवार में क्या रहता है कि अपने माँ पिताजी और बच्चे यही रहते। और इस वजह से क्या होता है कि बच्चों को काम करने की आदत लगती है, ऐसा इस पाठ में हमें बताया गया है। और वही हम क्या करने वाले हैं कि इस पाठ में देखने वाले कि किस प्रकार से संयुक्त परिवार या उसी के बाद जो एक प्रकार से रईस जो परिवार रहते हैं, तो इन घरों के बच्चों को काम करने की जो एक प्रकार से आदत रहती है वह आदत उनकी धीरे-धीरे कम होती जाती है और वह काम कुछ भी नहीं करते और इस प्रकार से वह क्या हो जाते हैं, कामचोर हो जाते हैं। और वही हम क्या करेंगे अभी हमारे इस प्रस्तुत पाठ में, जो कि एक मुस्लिम फैमिली है, मुस्लिम परिवार है, और उनके ही द्वारा हम इस पाठ में पढ़ने वाले हैं, देखने वाले हैं।
आगे हम देखेंगे जीवन में सफलता के शिखर पर पहुँचने के लिए प्रत्येक व्यक्ति को अपने कार्य स्वयं ही करने चाहिए, क्योंकि स्वयं कार्य करने से ही कार्य कौशल बढ़ता है। और हमें यह बताया गया है कि अगर हमें जीवन में सफलता प्राप्त करनी है तो हमें अपना काम जो रहता है वह खुद अपना काम हमें स्वयं ही करना चाहिए। और इस प्रकार से अगर हमने काम किया तो हमारे कार्य करने की जो कौशल्य रहता है तो वह कौशल क्या होता है कि बढ़ता जाता है और हम दिन ब दिन उसमें क्या करते हैं, कामयाबी प्राप्त करते जाते हैं या उसमें एक प्रकार से सुधारित करते हुए हम उसे जान सकते हैं। मनुष्य के अंदर छिपी आलस्य की भावना का विनाश होता है, किंतु आज का युवा वर्ग परिश्रम का मार्ग नहीं अपनाना चाहता है। और इसी प्रकार से क्या है कि मनुष्य अगर अपना जो काम रहता है वह अपना काम अगर अपने आप करता है तो उसके अंदर छिपा हुआ जो आलस्य की भावना रहती है, जो आलस रहता है, तो वह क्या हो जाता है कि खत्म हो जाता है। लेकिन आज का जो युवा वर्ग है तो वह युवा वर्ग परिश्रम करना नहीं जानता और परिश्रम न करते हुए वह क्या करते हैं कि वह मार्ग अपनाते हैं कि वह शारीरिक श्रम से बचना चाहते हैं और वह यह मार्ग अपनाते हैं कि जो शारीरिक श्रम से बचकर कम से कम एक प्रकार से कार्य करने से जो एक प्रकार से काम हो सके वही युवा वर्ग क्या करता है कि मार्ग अपनाता है। ऐसे में माँ बाप को भी चाहिए कि वे बचपन से ही उन्हें स्वाभाविक रूप से घर के छोटे मोटे कार्य सिखाएँ तथा माँ बाप के काम में हाथ बटाकर निपुणता प्राप्त करें। और उसी के बाद जो माँ बाप यानी माँ और पिताजी जो रहते तो उनको भी यह जो बचपन से अपने बच्चों में यह आदत डालनी चाहिए कि अपने जो छोटे छोटे काम रहते तो वह माँ या पिताजी ने अपने बच्चों को खुद करने के लिए सिखाना चाहिए। और उसी के बाद कि उनको अपने माँ पिताजी इनके हाथ बटाने में एक प्रकार से निपुणता प्राप्त होनी चाहिए या उन बच्चों को अपने माँ या पिताजी की एक प्रकार से हेल्प करनी चाहिए या मदद करनी चाहिए। उसी से अपना काम स्वयं करने की एक प्रकार से आदत हम लोगों को लग जाती है। अब जो हमारा पाठ है उस पाठ के बारे में हम थोड़ा जानेंगे। कामचोर लेखिका इस्मत चुगताई द्वारा लिखित एक श्रेष्ठ कहानी है। यह कहानी हास्य व्यंग्य से भरपूर है। यानी प्रस्तुत पाठ जो लिखा गया है यह पाठ हास्य व्यंग्य यानी बहुत सारी हँसी मजाक की बातें इस पाठ में की गई है, जिसमें लेखिका ने कामचोरी करने वालों के वास्तविक रूप को प्रस्तुत किया है। और इस पाठ में जो लेखिका है इस्मत चुगताई जी, तो जो कामचोरी करने वाले लोग जो रहते हैं, जिन्हें काम करने की आदत नहीं रहती, तो उनके बारे में या उनका वास्तविक रूप जो होता है तो वह उन्होंने क्या किया है, प्रस्तुत पाठ में हमें बताया है।
माता पिता स्वयं ही पहले घर में सुविधाओं हेतु हर कार्य के लिए नौकर रख लेते हैं और जब बच्चे उन्हें खाली नजर आने लगते हैं तो फैसला करते हैं कि घर के नौकरों को निकाल दिया जाए ताकि ये बच्चे कुछ तो काम करें। और जो माँ पिताजी जो रहते हैं तो वह अपनी सुविधा के लिए घर में काम करने के लिए नौकरों को रखते, लेकिन जब उन्हें यह समझ में आता है कि हमारे बच्चे खाली बैठे वह भी कुछ काम कर सकते और इसलिए वह क्या करते हैं कि नौकरों को निकालने की एक प्रकार से सोच लेते हैं। क्या थोड़ा परिश्रम करके पानी भी नहीं पी सकते? इन्हें भी तो काम करने की आदत होनी चाहिए। और जो माँ बाप माँ पिताजी जो रहते हैं तो वो अपने बच्चों के बारे में सोचते हैं क्या इन्हें थोड़ी तो परिश्रम करने की आदत होनी चाहिए, क्या ये थोड़ा अपनी जगह से हिलकर भी पानी नहीं पी सकते? इन्हें अपना काम करने की खुद की आदत, इन्हें खुद का काम करने की होनी चाहिए। और इसी के बारे में हम देखने वाले हैं। अब हम हमारे पाठ को शुरुआत करेंगे। घर में काफी बहस के बाद यह तय हुआ कि नौकरों को छुट्टी कर, छुट्टी कर दी जाए। घर के बच्चे इतने मोटे हैं और कोई काम खुद नहीं करते, ये तो हिलकर पानी तक नहीं पीते, ये कामचोर हो गए हैं। और इसी प्रकार से जो माँ और पिताजी यानी प्रस्तुत पाठ में जो अम्मी और अब्बा जो थे, तो उनमें एक प्रकार से काफ़ी बहस हुआ, काफ़ी एक प्रकार से उनमें वाद विवाद हुआ। और उसके बाद माँ और पिताजी ने यह सोच लिया कि जो घर के नौकर है, इन नौकरों को हम क्या कर देंगे, छुट्टी दे देंगे। घर में जो बच्चे वो काफ़ी एक प्रकार से एक ही जगह पे बैठ के खाने की वजह से मोटे हो गए हैं, इनको खुद का काम खुद करने की आदत नहीं रह गई है, ये तो हिलकर पानी तक नहीं पी रहे, यानी अपनी जगह से उठकर ये खुद का पीने का पानी भी नहीं ले रहे। ये बच्चे कैसे हो गए हैं, कामचोर हो गए। और इसलिए क्या करना चाहिए, जो नौकर है नौकरों को घर से निकाल दिया, छुट्टी दे दी और जो काम थे वह काम जो कामचोर बच्चे हुए थे उन बच्चों की तरफ दे दिए गए। बच्चों को कहा गया कि तुम सिवाय उधम मचाने के कुछ नहीं करते। बच्चों ने हिल हिलाकर पानी पीने के प्रयास में मटकों, सुराहियों को इधर उधर लुढ़का दिया। और इसी प्रकार से जो बच्चे थे तो बच्चों से जो माँ और पिताजी थे उन्होंने बात की कि तुम घर में सिवाय उधम मचाने के, उधम मचाना यानी क्या, शोर शराबा करना, इसके सिवा तुम कुछ काम नहीं करते घर में, तो तुम खुद का पानी तो खुद हिलकर ले लो पीने के लिए। तो बच्चों ने क्या किया, हिल हिला कर, यानी बच्चों को क्या लगा कि जगह पर ही हिलकर या वहां जाके हिलकर पानी पीने के लिए हमें बोला गया है।
तो बच्चों ने वही किया कि वहाँ जाकर हिल हिलाकर पानी पीने के प्रयास में मटके जो थे घर में, जो सुराइयाँ जो थी, तो सारे के सारे घर में इधर उधर लुढ़क गए। यानी सारे घर में मटके, सुराइयाँ जो थी, यहाँ वहाँ सारे घर में क्या हो गए कि यहाँ वहाँ गिर गए। यानी इस प्रकार से बच्चों ने खुद का पानी पीने का जो प्रयास है वह किया और सारे घर में मटके, सुराइयाँ यहाँ वहाँ बिखरी पड़ गई। बच्चों ने अपने लिए काम पूछा तो बताया गया, दरी को साफ करो, आँगन का कूड़ा हटाओ, पेड़ों में पानी दो। बच्चे काम पर जुट गए और फिर पहला काम जो दिया गया था पानी पीने का वह किया, सारे घर में मटके इधर उधर फैला दिए। बाद में बच्चों ने पूछा कि और हमें क्या काम करना है, तो उनको बोला गया दरी साफ करो, यानी घर में जो बिछाई हुई जो दरी थी उस दरी को साफ करो। उसके बाद आँगन में जाके जो कूड़ा कचरा जो है उसे तुम हटाओ, फिर बाद में पेड़ों को पानी दो। और यह सारे जो काम है बच्चों को बताने के बाद बच्चों ने क्या किया कि अपने काम में वह जुट गए। यानी उनको जो काम बोला गया था, दरी को साफ करो, आँगन से कचरा निकालो, पेड़ों को पानी दो, यह सारा काम उनको जो बताया गया था वह सारा काम करने में बच्चे क्या हो गए, जुट गए। जुट गए यानी क्या कि अपना काम करने के लिए तैयार हो गए या अपने काम में वह लग गए। तो इस प्रकार से हमने देखा कि जो प्रस्तुत पाठ है कामचोर, तो इस पाठ में जो बच्चे हैं उन बच्चों को आदत नहीं है काम करने की और उनको पहले जो काम थे पानी पीने का, कचरा निकालने का, जो हमारे पेड़ है उन पेड़ों को पानी देने का, दरी साफ करने का, यह काम दिया गया था और वहाँ तक उन बच्चों ने अपना काम किया था। अब इसके आगे का पाठ जो है हम हमारे अगले वीडियो में देखेंगे।